Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे youtube channel जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं, आपने अभी अभी youtube channel start किया है या चैनल स्टार्ट किए हुए आपको एक दो महीने हो गए हैं और आपकी वीडियोस के ऊपर पाँच छः Views ही आते हैं या फिर मैक्सिमम दस Views ही आते हैं, इससे ज़्यादा Views आपकी वीडियोस पे नहीं आते और आप काफ़ी सारी वीडियोस डाल चुके हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसको अगर आप सही तरीके से यूज़ करेंगे तो आपकी वीडियोस के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा Views आएंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे चैनल पर विजिट की है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इस ट्रिक को बड़े ध्यान से सीखिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगी। तो इसमें हम जब भी अपनी YouTube पर वीडियोस अपलोड करते हैं, तो हम जब भी अपलोड करने जाते हैं तो हम उसे जो विजिबिलिटी है उसे हमेशा पब्लिक करके अपलोड करते हैं। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें इसे अनलिस्टेड करके अपलोड करना है। आप कोई भी वीडियो YouTube की जब अपलोड करते हैं तो उसे आपको अनलिस्टेड करके अपलोड करना है। उसके बाद उसमें आपको चेंजेस करने हैं, ताकि हम अनलिस्टेड इसलिए करना है ताकि YouTube को भी ये पता लगे कि आपने किस कैटेगरी की वीडियो बनाई है, किस तरह की आपकी वीडियो है, वो उसको भी कुछ टाइम लगे। ठीक है, तो आपको अनलिस्टेड करके रखना है उसे और फिर उसे अपलोड करना है। और उसे अपलोड करने के बाद आपको अपनी वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें आपको जो भी आपने वीडियो अपलोड की होगी उसके ऊपर आपको टैप करना है और उसके बाद यहाँ पे एडिट का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऊपर आपको पेंसिल का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप सब कुछ ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे अब जैसे यहाँ पे मैं सबसे पहले टाइटल ऐड कर देता हूँ, आपको सिखाने के लिए एक डमी चैनल से मैंने लॉगिन किया हुआ है। तो यहाँ पे टाइटल आपको कैसे सिलेक्ट करना है, पहले इसको मैं हटा देता हूँ। यहाँ पे आपको जैसे आपका टाइटल है views kaise badhaye, ठीक है, इस तरीके का आपका टाइटल है। आप तो आपको क्या करना है, इसको सबसे पहले तो कॉपी कर लेना है यहाँ से और फिर आपको बैक आना है और अपनी YouTube की एप्लीकेशन जो है उस पर जाना है और यहाँ पे आपको सर्च में उसे पेस्ट कर देना है और यहाँ पे उसे सर्च करना है। तो यहाँ पे आपके सामने जो भी ट्रेंड कर रहे होंगे, ये सबसे ऊपर ट्रेंड कर रहा है, रैंक कर रहा है, आपको यहाँ पे वीडियोस मिल जाएंगी अलग-अलग यूट्यूबर्स की, ये बड़े-बड़े क्रिएटर्स हैं। ठीक है, आपकी ये वीडियोस मिल जाएगी। तो आपको उसको टारगेट करना है जो नया क्रिएटर हो और उसकी जिसकी वीडियो रैंक कर रही हो, तो उस तरह के हमें यहाँ पे ढूंढना है। और टाइटल में आपको सबसे अच्छी चीज़ ये है कि टाइटल में आप कुछ ऐसा लिखें जिससे लोग देखते ही आपके टाइटल को पढ़ते ही उस पर क्लिक करें, मजबूर हो जाएं उस पर क्लिक करने के लिए।
ठीक है, तो इस तरीके का आपको करना है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे एक क्रिएटर है जिसकी ऊपर ही रैंक कर रही थी, यहाँ पे फोर्थ नंबर पे ये है। ठीक है, थर्टी टू Views ही हैं इस पर, लेकिन ये फोर्थ नंबर पे रैंक कर रही है, फोर्थ या फिफ्थ पे है। तो आपको क्या करना है, इसके आपको जो टाइटल है इसमें थोड़ा चेंजेस करके अपने टाइटल में लिख देना है। मतलब टाइटल तो आप अपने एडिट करके ही लिखें, बिल्कुल कॉपी मत करना। और उसके बाद इसने जो डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन का भी बताता हूँ मैं, ठीक है। टाइटल तो आप यहाँ से कर लेंगे, ठीक है। इस वीडियो को ओपन कर लेंगे आप, जैसे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद वापस हम अपनी एप्लीकेशन में आते हैं, ठीक है। टाइटल तो आप यहाँ से लिख लेंगे इसमें। उसके बाद आपको ये डिस्क्रिप्शन वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से इस सबको हटा देना है, ये तो मैंने मेरी वीडियो में है, मैं तो आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में आपको क्या करना है, जैसे इसने डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो आपको ये डिस्क्रिप्शन यहाँ पे कॉपी करना है। और आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि डिस्क्रिप्शन में कहीं पे भी इस क्रिएटर का नाम ना आए, ठीक है। इस, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और जो आप अपनी वीडियो में दिखा रहे हैं वही सब आपका यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में होना चाहिए, उसी से रिलेटेड आपको यहाँ पे लिखना है। अगर आप कुछ अलग से लिखना चाहते हैं तो ठीक है, तभी आप उसी वीडियो को सिलेक्ट करें जो आपकी वीडियो के टॉपिक से रिलेटेड हो, तो उसके डिस्क्रिप्शन में भी आपको वही मिलेगा जो आपने अपनी वीडियो में भी दिखाया होगा, क्योंकि वो टॉपिक सेम होगा, ठीक है। तो वो इस तरीके से आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना है। और आप टाइटल में जो भी लिखते हैं उसको आपको यहाँ पे जैसे इसने डिस्क्रिप्शन में भी लिखा हुआ है तो आपको ऐसे डिस्क्रिप्शन में भी उसे कॉपी कर लेना है। तो इस तरीके से आपको टाइटल और डिस्क्रिप्शन दोनों लिखने हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे सब कुछ एडिट करके ऊपर सेव पे क्लिक कर देना है। और इसमें विजिबिलिटी जो है उसको भी यहाँ से पब्लिक कर देना है, ठीक है। या इसे अभी अनलिस्टेड ही रहने दें, इसको पब्लिक बाद में करना, उसका टाइम मैं आपको अभी बता दूंगा कि कितनी देर बाद इसको पब्लिक करना। इसमें टाइटल, डिस्क्रिप्शन, बाकी सारी चीज़ें, टैग्स वगैरह जो भी आपको एडिट करना है वो एडिट कर लें पहले, और विजिबिलिटी को अनलिस्टेड ही रहने दें। और जो इसकी जो विजिबिलिटी है उसको आपको आधे घंटे या एक घंटे के बाद पब्लिक करना है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप करेंगे तो आपकी वीडियो पे व्यूज़ ज़्यादा आएंगे।
तो फ्रेंड्स, अब आपने सीख लिया होगा जो भी ट्रिक मैंने आपको सिखाई है। अगर आप इसका सही से यूज़ करेंगे तो आपकी वीडियोस पे भी ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएंगे। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.